हेलो फ्रेंड्स मारी चैनल पर आप सवनो स्वागत छे आज हुँ ता मारी साथे देशी कठ्यावाडी थाड़ी नी रेसेपी शेर करीज जे खुब जड़प्ती बनी जाय छे अने खावामा एटलित सरस टेस्टी लागा छे अने गर्मियोनी सेजन मा अठ्वडियामा एक व अने आने आपने जिनी-जिनी सुधारी लेशु घर्नी वाडी नी भाजी छे एटले वजन्थी एकजेट हुँ तमने कई नी शकू पन सुधार्या पछी कप ना माप्थी जोई तो लगभग त्रण मुट्टा कप जिटली भाजी थशे ता बद्दीच भाजी ने आपना पथफा तो त्रण मुठी जिटली भाजी छे तो हवे आपने भाजी नो वग़ार करीशु पन थोडिक अलग रिते जिने माटे कड़ाई नियंदर चार चमची जिटलू तेल लेवानु लसन खांडी ने लेवाकर ता कटकी करी ने लेवा थी तेनो फ्लेवर वधारे आव अपने शातड़ी लेशु गेस ने फ्लेम मीडियम राखवानी चे ले लसन बड़ी न जाए तो जो आपनो लसन सरस बदामी कलानु थाई गयुँछे तो हवे आपने भाजी धोईने राखी हती ते बद्धी जानियंदर नाखी देए औने हवे आने बराबर मिक्स कर लेश अपने डैरेक्ट पाणी के मसाला नथी नाखवाना भाजी ने पेला आई वरीतना लसन मा सांतड़वानी चे जेन्ना कारने लसन नो एकदम सरस फ्लेवर भाजी मा बेशी जासे औने भाजी खावामा खोबच टेस्टी लाखशे गर्मी उनी सीजन मा आने खासकारी ने घर आवीने मिक्स कर लेशू गर्मीव मसान जे बहु मसाले देर खाव गमतु नथी होतु आ थाड़ी येवी छे के तामे बपोरे पन खाई शको छो अने रातरे डिनर मा पन बनावी शको अने खुब जड़क थी बनी जाय चे भाजी ने चड़ता कई वार नथी लागती औने खाव मा हेल्दी नी साथे साथे टेस्टी पन एटली दलागे चे तोछ आ बदुद सरस मिक्स थाई गयुँछे पाजी नू पोता नू पन पाणी चुट्टू पर छे एटले हमना आपणे पाणी नही नाखिये स्लो फ्लेम पर आने थोड़ीक वार थवा देए तोछे थो ती खाश तमने जोईत्युए ते प्रमाणे वधर्योची करी शकोचो अने फर्यवार आने हला वीने बराबर मिक्स करलेशू तो जा बदु सरस मिक्स थाई गयुँछे हजी मुँँ पाणी यानी इंदर थोड़ूक नाखी देश मने उच्छु लागी रईवत तो इटले आने बराबर मिक्स करलेशू अने हवे गेस्नी फ्लेम एकदम श्लो करी आने उपर थी बे चमची जेटलो चाणा नो लोट नाखी देशू पन लोट नी कचाश जराय नहीं लागे ऐरितना बे चमची लोट नाख्या पछी स्लो फ्लेम पर आने थोड़ी कवार आमत सी तो बराबल मिक्स करया पछी एकदम स्लो फ्लेम पर आने थोड़ी कवार माटे हजी थवा देशु तो जो थोड़ी कवार थेगी छे अन्य एकदम टेस्टी एवी तांजली आनी भाजी आपणी तयार थेगी छे तो हवे आपणे गेसने फ्लेम बन करी ना आने साइड मा एक वाटकी जिटलू पाणी लेलेशु तामे घरमा रहेली कोईपन वाटकी नू माप सेट करी शको छो तेनी अंदर स्वात्प्रमाणे मिठो अने अर्धी चमची जिटलू घी नाखी देशु तोड़ुक पाणी ने उकडवा देए चो पाणी इमा साधरन उब्रो आवा लागयो छे तो हवे आनी इंदर एक वाटकी जेटलो मकाईनो लोट नाखी देशु गेसनी फ्लेम एकदम स्लो करी देवानी और आने बराबर मिक्स कर लेशु जे वाटकी नाम आपथी पाणी लेदू एज वाटकी नाम आपथी लोट लेवानो छे एलले बन्नेनू प्रम एकदम ठंडो नथी करवानो लोट ने तो हवे आपण या लोट ने काथरोट मा नाखी देए आनी पेला आमे तमारी साथे जुवार ना लोट नी रोटली कई रितना बन्नावी तेनी रेसिपी पन शेर करेली छे चिनी लिंक हूँ तमने नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स म घी वाडो करी लेशु तमे इच्छो तो तेल वाडो पन करी शको छो अन्य लोट ने एकाद मिनिट माटे बराबर मसली लेशु मकाईनो लोट चे तेक लूटन फ्री होय छे एटले आने थोड़ी कवार आपणे मसली लेशु जो लगभग एकाद मिनिट जेटलो में लोट चाटी देशु तेनी उपर एक लोगो मुकी देए अने इन उपर पन थोडोक मकाईनो लोट चाटी देए अने प verschछते यह पेला हाथनी हथेली नी मदेथी आपणे दढवईने फेलावि देशु तोडोक आपणे फेलाविया पछी सैट्नी यानी जे कीनारी चे ते फा भणीने रोटलो बनाईव शकोछो अध्याथ थेपी ने पुन बनी जसे रोटलो पन जेलोकोने याथ थेपी ने रोटला नथि आ वड़ता तेना माटे हूँ आचे बताईवी रहीचु तो जो अमे रोटलो भणी लिदो छे अनुए यह एणि थिकने सुम्तमने बताईवी बिजी साइड आटली आची आचीच प्रिंट आवी जुईए तो हवे मीडियम फ्लेम पर आपने रोटला ने थोड़ी कवार थवा देशु थोड़ी कवार था एटले आपणे उचकावी ने जुई लिए तमे तावी थानी मदे थिपन करी शको छो अन्ने जे साइड रोटल एक साइड थी सरस शेकाई गयो छे तो हवे आपणे आणे उन्धो करी नाखिशु अन्ने त्यार बाद मीडियम फ्लेम पर थोड़ी कवार थावा देशु एटले रोटलो पोतेज एकदम सरस फुली जाशे त्या सुदिय आपणे बीजो रोटलो पन करी लेए तो जो आरे बन्ने साइड घी लगाडिशु एटले आपणे चाकोनी मदेत थी एनी जे उपरनी पोपडी छे तेना आई रितना कट करी लेशु अन्ने अंदर घी लगाडि देए तो गर्मा गर्मा आई रितना मकाई नो रोटलो अन्ने तांजलियानी भाजी उन्नाडामा खुब मुखेलो छे तेनी साथ आपणे तैयार करेली गर्मा गर्म भाजी और मकाई नो रोटलो मुखी देए तो आजनी आ देसी काठियावाडी थाड़ी तमने केवी लागी ते प्लीज मने कॉमेंट करीने जणाव जो आदनी रेसेपी गमी होए तो लाइक करीने वधुमा वध शेर पन करजो आणे आवीच आउनावी रेसेपीस जो आमाटे मारी चैनल ने सब्सक्राब करवानूना बुल्चो थैंक्स फॉर वचिंग